बोलिए जुबा केमिस्ट्री। दोस्तों आज से चलेगा क्या बोलिए जुबा केमिस्ट्री। बहुत हो गया जुबा केसरी, आज से चलेगा क्या बोलिए जुबा केमिस्ट्री। तो दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और आज वो दिन आ गया है जिसकी आप सबको सदियों से तलाश थी, जिसके लिए दोस्तों आप लोगों का जन्म हुआ था, जिसके लिए बच्चों आप लोग यूट्यूब पे एकदम आंखें बिछाए बैठे हुए थे कि सर जी वो कब आएगा, वो कब आएगा जब आप सर हमको thermodynamics पढ़ाएंगे, thermodynamics पढ़ाएंगे। और दोस्तों आज इतिहास का एक बहुत ही स्वर्णिम दिन है, मतलब 15 अगस्त 1947 के बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट डेट है इतिहास में दोस्तों, वो डेट है हमारी 25 अक्टूबर 2023, क्योंकि आज ही के दिन वो दिन है जब हम लोग thermodynamics यूट्यूब पे शुरू कर रहे हैं। और thermodynamics भी कैसे शुरू कर रहे हैं, इस लेवल का बच्चों शुरू करें कि आपको सर जीरो से हीरो बना देंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ समझिए, ये thermodynamics एक बहुत ही बड़ा समझ लीजिए भूत प्रेत पिशाच है। ये आपको अगर आपने इसको बेटा थोड़ी सी भी ढील दी ना तो ये आपके सर पे चढ़ के बैठ जाएगा। तो इस पे आपको ढील नहीं देनी, इस पे आपको बेटा पूरी पकड़ बनाए रखनी है। अगर आपने थोड़ी सी भी इसके अंदर से बेटा पकड़ छोड़ी तो तुरंत बच्चों आपके सर पे बैठ जाएगा और वही बच्चों प्रॉब्लम करेगा जिस प्रॉब्लम से आप इलेवेंथ में परेशान थे, ट्वेल्थ में परेशान थे, या फिर बेटा पास आउट में परेशान है, जिस भी लेवल पे आप हैं उस लेवल पे बेटा आपको परेशान करेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बच्चों लेक्चर सीरीज़ है thermodynamics की, और हर कोई बच्चा चाहे वो क्लास इलेवेंथ में है, ट्वेल्थ में या पास आउट में है, वो इस सीरीज़ को करने के बाद बेटा जीरो से हीरो बन जाएगा, ठीक है। But the thing is, but the thing is बेटा देखिए, आप सोचो कि आप इस वीडियो लेक्चर को सर टू एक्स स्पीड पे चला करके देख लो और आप ही हीरो बन जाओगे, ये चीज़ गलत हो जाएगी। लेक्चर के दौरान बहुत सारी छोटी-छोटी बातों को उस स्पीड के साथ बताई जाएगी जिस स्पीड से आपके दिमाग में बेटा वो एंटर करेगी। अगर आपको लगता है कि आपके thermodynamics तैयार है तो भैया मुझ पे एक एहसान करना है कि ये वीडियो छोड़ करके भाग जाइए आप, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि सर आपका thermodynamics नहीं तैयार है तो बेटा चुपचाप एकदम बेसिक से एकदम ऐसे एकदम बैठिए कि आपको ज़िंदगी में कुछ नहीं आता है। जैसे जैसे हम आपको गाइड कर रहे हैं वैसे वैसे हमको गाइड करने दीजिए, ठीक है। अगर आपको बेटा thermodynamics आता है तो प्लीज़ बेटा मैं आपको बहुत ही हम्बल तरीके से बोलूँ, क्योंकि मैं बहुत धीरे धीरे पढ़ाऊँगा, तो मैं आपको बेटा बहुत ही हम्बल तरीके से रिक्वेस्ट करूंगा कि सर आप यूट्यूब पे जाइए और thermodynamics प्रैक्टिस सेशन डालिए, वो वीडियोस को देखिए, that is going to be more more helpful. या फिर जब हम लोग क्रैश कोर्स के दौरान thermodynamics सवाल करेंगे तब आप ज्वाइन करेगा। ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए है जो अपने आप को thermodynamics में असहाय फील करते हैं, जिनको लगता है कि सर thermodynamics कवर पढ़ा तो दिया गया लेकिन सर हमसे सवाल नहीं हो पा रहे हैं, उन बच्चों के लिए ये एक आखिरी रास्ता है और हम पूरी कोशिश करेंगे कि बच्चों आपको चैम्प बना दें। लेकिन कोई भी चीज़ बेटा बड़ी चीज़ होती है तो वो धीरे धीरे होती है। आप सोचिए रातों रात आप चैंपियन बन जाएंगे, वो नहीं होगा। So you have to give me some time, you have to be keep, you have to keep some amount of patience in your life, ठीक है। ये चीज़ समझिए धीरे धीरे, और जैसे मैं कह रहा हूँ बेटा वैसे मुझे करने दीजिए। मुझे एक कुम्हार की तरह देखिए जो मिट्टी को बेटा शेप देगा, और क्या शेप दूंगा वो मेरे ऊपर छोड़ दीजिए आप, ठीक है। अगर आप मुझ पर भरोसा किए तो आप पे मुझ पर भरोसा करना पड़ेगा। ये चीज़ आपको thermodynamics, ये चीज़ आपको इक्विलिब्रियम दोनों पे करनी पड़ेगी, ठीक है। तो you have to trust me अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं, and you have to blindly follow me जो मैं बेटा कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज हमारे इस बेटा thermodynamics का डे वन है, और आज हम सीखेंगे क्या, thermodynamics जाए तेल लेने, आज हम सीखेंगे क्या प्यार क्या होता है, ठीक है। बेटा thermodynamics समझने के लिए तुम्हें thermodynamics के प्यार को समझना पड़ेगा, समझ रहे हो बेटा? तुम्हें thermodynamics के प्यार को समझना पड़ेगा, वो वाला प्यार नहीं जो हम लोग करते हैं, हमें thermodynamics के प्यार को समझना पड़ेगा। सो thermodynamics का जो प्यार है उसमें क्या क्या टर्म्स होते हैं, उन टर्म्स के मीनिंग को बेटा हम समझेंगे, ठीक है। सो आज हम लोग thermodynamics टर्म्स की मीनिंग को समझेंगे, और इसी दौरान सारा का सारा बेटा खेल हम लोग का हो जाता है। कब कौन सा फॉर्मूला लगाना होता है thermodynamics में, सारा खेल क्या है, कब कौन सा फॉर्मूला लगाना है, ये सारा खेल बेटा आज ही के लेक्चर में क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो you have to blindly follow me, और बहुत ही सिंसियरिटी के साथ साथ देखिए आपको वीडियोस सुनने पड़ेंगे, नोट्स बनाने पड़ेंगे और करने पड़ेंगे। मैं बहुत ही आराम से चलूँगा, इस चीज़ की गारंटी है, ठीक है, इस चीज़ की गारंटी है सर, बहुत आराम से चलूँगा। और कंडीशन यही कि सर या तो आप पढ़िए तो मुझसे पूरा पढ़िए, और अगर आपको आता है तो प्लीज़ जिस टीचर से बेटा आपको सिखाया आप उस पर क्यों फिर आप फेथ नहीं कर रहे हो, आप उसी का चीज़ें कंटेंट फॉलो करिए, ठीक है, ये चीज़ समझिए। तो ये दोस्तों सीन है, और चलिए कार्यक्रम को आज को अंजाम देते हैं, ठीक है सर। चलिए बहुत अच्छी बात है। अच्छा, कार्यक्रम शुरू करने से पहले कल की तो केस बता दें दोस्तों, हमारा जन्मदिन था बाईस अक्टूबर को, आप लोगों ने बहुत सारा हमको प्यार मोहब्बत दिया। हमारे चचा आए थे घर में बच्चों, हमारे चचा आए थे, और चचा हमारे नाम बेटा सत्ताईस सौ करोड़ की प्रॉपर्टी करके गए हैं। सत्ताईस सौ करोड़, you can imagine बेटा सत्ताईस सौ करोड़ क्या होता है, मतलब बड़े बड़े लोगों के बेटा ज़मीन जायदाद सब बिक जाएगा। तो अब हम वापस से बेटा हमारे अंदर वही खानदानी रईसियत आ गई है, अब हम दिल खोल करके अब हम लुटा सकते हैं अपने लेक्चर के दौरान पैसा। तो हर लेक्चर के दौरान बेटा हमारी टीम ने हमको बजट बताया है कि मैं एक लेक्चर के दौरान बेटा पाँच करोड़ रुपए के मैं गिफ्ट वाउचर्स में बांट सकता हूँ, ठीक है। और हर सवाल के दौरान मैं देखिए कुछ प्राइस मैं करूँगा, और जिस जिस लड़के को लगता है कि सर आपका वो सवाल सही हुआ था, तो आप लेक्चर के एंड में आपने टोटल कितना पैसा जीता वो आप लिख दीजिएगा, ठीक है। और हमारी टीम आपके आईपी एड्रेस को एक्सेस करके आप तक बेटा पैसा पहुंचा देगी, ठीक है। ये चीज़ तो आपने कितना पैसा जीता वो मुझे बता दीजिएगा लेक्चर के एंड में कि आज के लेक्चर में सर हमारा इतना हिसाब किताब होता है, हमको सर पैसा पहुंचा दीजिए, हमारी टीम आपको सर कांटेक्ट कर लेगी, ठीक है। तो आज के लेक्चर में बेटा मैं पाँच करोड़ के इनाम में लौटाने वाला हूँ ये चीज़ है, क्योंकि हमारे पास हमारा खानदानी प्रॉपर्टी आ गई है। युगांडा के जो खेत थे हमारे, युगांडा में बेटा हमारे जो काजू के खेत थे, वो काजू के खेत का सेटलमेंट युगांडा गवर्नमेंट के साथ हो गया और सत्ताईस सौ करोड़ रुपए बेटा मेरे पास आया है, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छी बात है। तो दोस्तों देखिए thermodynamics में सारा का सारा खेल क्या है, शुरुआत में हमको देखिए अल्टीमेटली thermodynamics में क्या है, हमें बेटा देखो न्यूमेरिकल करने हैं और हमको क्या निकालना है, हमको क्यू निकालना है, डब्ल्यू निकालना है, यू निकालना है, एच निकालना है, एस निकालना है और डेल्टा जी निकालना है। Entire thermodynamics is all about calculating Q U W H G S, ठीक है। ये चीज़ें हमें कैलकुलेट करनी है। अब ये चीज़ें क्या होती हैं, ये चीज़ें क्या होती हैं, धीरे धीरे बेटा हम लोग पत्ते खोलेंगे और इन चीज़ों में कौन कौन से फॉर्मूले लगते हैं ये हम लोग बताएंगे, लेकिन कब कौन सा फॉर्मूला लगाना है सवाल को पढ़ करके, कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लग सकता है और क्यों लग सकता है, इसकी अंडरस्टैंडिंग बेटा आपको कुछ टर्मिनोलॉजीज को सीख करके होगी, ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। तो बेटा देखो सबसे पहले दो तरह के टर्म्स होते हैं, एक होते हैं इंटेंसिव और एक होते हैं सर एक्सटेंसिव। देखो भैया इंटेंसिव और एक्सटेंसिव thermodynamics की बेटा डेफिनेशन यहाँ लिखी हुई है, आप लोग बेटा जी बिंदास तरीके से इसको नोट कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। मैं जा रहा हूँ सर देखो आपको समझाने के लिए। देखो बेटा इंटेंसिव thermodynamics टर्म वो होते हैं जो इंडिपेंडेंट होते हैं। सर इंटेंसिव थर्मोडायनेमिक टर्म क्या होते हैं? सर इंटेंसिव थर्मोडायनेमिक टर्म वो होते हैं जो कि इंडिपेंडेंट होते हैं। किस पे इंडिपेंडेंट होते हैं? अमाउंट पे, ठीक है, सिस्टम के साइज पे सर बेटा इंडिपेंडेंट होते हैं। ऐसे थर्मोडायनेमिक टर्म जो सिस्टम के साइज के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं, ऐसे थर्मोडायनेमिक टर्म जो बेटा सिस्टम के साइज के ऊपर सर डिपेंड नहीं करते हैं, वो होते हैं क्या? इंटेंसिव थर्मोडायनेमिक वेरिएबल, ठीक है बेटा, ये चीज समझिए। और ऐसे थर्मोडायनेमिक टर्म जो सिस्टम के साइज के ऊपर डिपेंड करते हैं, which are dependent, which depends upon the size of the system, कि हमने सिस्टम कितना बड़ा लिया है। अगर बेटा हमने सिस्टम बड़ा लिया है तो थर्मोडायनेमिक क्वांटिटी भी बड़ी होगी, और अगर हमने सिस्टम छोटा लिया है तो बेटा हमारी थर्मोडायनेमिक क्वांटिटी भी छोटी होगी। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। अब बेटा देखो इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल क्या है हमारे पास सर, देखिए एक जग पानी है, ठीक है सर, हमारे पास सर देखिए पानी है, तो पानी जो है बेटा वो क्या है सर, इंटेंसिव है या एक्सटेंसिव है? पानी का जो वेट है वो सर क्या है, इंटेंसिव या एक्सटेंसिव? अगर मैं जग पूरा भर के पानी लूंगा तो पानी का वेट ज़्यादा होगा, अगर मैंने पानी का वे, अगर मैंने जग आधा भर के लिया तो बेटा पानी का वेट कम होगा। तो पानी का वेट हो गया, पानी का वॉल्यूम हो गया, पानी का एरिया हो गया, whatever you want to say. तो बेटा ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अमाउंट ऑफ वाटर के ऊपर डिपेंड करेगी सर इस जग में कितना पानी है। इस जग में पूरा भरा हुआ पानी है तो उसका वेट ज़्यादा होगा, उसका वॉल्यूम ज़्यादा होगा, उसका एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है। और अगर मान लीजिए बेटा इस जग में आधा भरा हुआ पानी है तो उसका वेट, वॉल्यूम, एरिया कम होगा। लेकिन बेटा ये सारी चीज़ें तो क्या हैं, अमाउंट पे डिपेंड करें, तो ऑल दीज थिंग्स आर क्या, वेट, वॉल्यूम एंड एरिया, ये सब क्या है सर, ये हमारी एक्सटेंसिव थर्मोडायनेमिक वेरिएबल है because they depend upon the size of the system. लेकिन लेकिन अगर मैं बच्चों पूछूं कि चाहे ये जग पूरा भरा हुआ हो या फिर बेटा ये जग आधा भरा हुआ हो, पानी की डेंसिटी, पानी का बॉइलिंग पॉइंट, पानी का मेल्टिंग पॉइंट, पानी की पीएच, पानी का लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, ये सब जो प्रॉपर्टीज होती हैं, ये सब प्रॉपर्टीज क्या इस पे डिपेंड करती है कि सर पानी पूरा भरा है कम भरा हुआ है? नहीं सर, पानी का बॉइलिंग पॉइंट जो है सो है, मेल्टिंग पॉइंट जो है सो है, पीएच जो है सो है, डेंसिटी जो है सो है, latent heat of fusion, latent heat of vaporization जो है सो है, ये सब जो वैल्यूज होती हैं ये सर इंडिपेंडेंट है साइज के। तो ये सब क्वांटिटीज क्या होगी sir? These quantities are called intensive thermodynamic variable. ठीक है भाई, तो ये दोस्तों यहाँ पर सीन होती है। सो, ऐसी थर्मोडायनेमिक टर्म बच्चों, ऐसी थर्मोडायनेमिक टर्म दोस्तों, ऐसी thermodynamic term properties that do not depend upon the quantity of the matter present in the size of present in the system or on the size of the system are called intensive, and properties which depends upon the amount of the matter or size of the system वो होती है extensive thermodynamic variable. ठीक है भाई, ये चीज बच्चों याद रखिए। चलिए सर बहुत अच्छी बात है। अब बेटा यहाँ पे इनके एग्जाम्पल्स हमको सर ध्यान रखने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि हर साल ये चीज़ें हमसे सर पूछी जाती है कि सर इनमें से कौन कौन से थर्मोडायनेमिक टर्म इंटेंसिव है एक्सटेंसिव है, ये हमसे सर देखिए एकदम बिंदास तरीके से सर जी पूछा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिए। देखो बेटा इसमें कौन कौन से टर्म इंपॉर्टेंट है जरा उस पर समझ लीजिए। बेटा जितने भी हमारे thermodynamics के टर्म हैं सर जी, जितने भी हमारे thermodynamics के टर्म हैं, ठीक है, जैसे कि चाहे वो एंट्रोपी हो गई, चाहे गिब्स फ्री एनर्जी होगी, चाहे इंटरनल एनर्जी होगी, चाहे एंथैल्पी होगी, ये सब के सब टर्म क्या होते हैं सर? एक्सटेंसिव होते हैं। They all are dependent upon number of moles of the system. ठीक है, ये सारे के सारे टर्म बेटा क्या होते हैं? नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड करती हैं। एस मतलब एंट्रोपी, इलेवेंथ के बच्चे शायद हो सकता है परेशान हो जाए, ये क्या है सर, एस क्या है, जी मतलब बेटा गिब्स फ्री एनर्जी, ये सब हम लोग आगे पढ़ेंगे। जी क्या होता है? गिब्स फ्री एनर्जी। यू क्या होता है सर? इंटरनल एनर्जी। और एच क्या होता है सर जी? इंथैल्पी। तो बेटा ये सारे के सारे टर्म क्या होते हैं सर? अमाउंट पे डिपेंड करते हैं, तो दे ऑल आर क्या सर? एक्सटेंसिव thermodynamic variable. बहुत अच्छी बात है। ठीक है, इसके अलावा और क्या क्या चीजें हैं? इसके अलावा सर volume हो गया, ठीक है, एनर्जी हो गया, ठीक है, टोटल एनर्जी हीट कैपेसिटी हो गया, ये सब हो गया, ये सब भी हमारे इसके ऊपर डिपेंड करते हैं। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब आते हैं बात सर इंटेंसिव पे। सर देखो इंटेंसिव थर्मोडायनेमिक वेरिएबल क्या है बेटा? इंटेंसिव में मोस्टली वो प्रॉपर्टी जो प्रॉपर वो वो थर्मोडायनेमिक वेरिएबल जो प्रॉपर्टीज होती हैं, जो प्रॉपर्टी वाले टर्म होते हैं ना, वो सब चीजें, वो सब के सब हमारे देखिए इंटेंसिव होते हैं। जैसे कि बेटा मोलर हीट कैपेसिटी, ये एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है सर, मोलर हीट कैपेसिटी एक पर्टिकुलर वैल्यू, मतलब एक मोल, ये एक मोल के लिए डिफाइंड होती है। ठीक है, refractive index, vapour pressure, dielectric constant, EMF, specific heat capacity, ये सब के सब बेटा क्या है हमारे इंटेंसिव हैं। All those thing which are like a property, boiling point, melting point, डेंसिटी, ठीक है, प्रेशर, टेम्परेचर, volume नहीं कहेंगे सर, volume तो अमाउंट पे डिपेंड करता है, प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, ये सब चीज़ें। जैसे कि बेटा प्रेशर टेम्परेचर को लेकर के बच्चे बड़े परेशान होते हैं, सर प्रेशर टेम्परेचर कैसे, तो उसको आप ऐसे समझिए बेटा, देखिए ये जो हम लोग का रूम है, ये रूम देखिए बेटा 200 स्क्वायर फीट का सर देखिए रूम है, ठीक है, 200 स्क्वायर फीट का बच्चों देखिए रूम है। मैं अगर मान लीजिए बेटा इस रूम में दीवार बीच में खड़ी कर दूं तो क्या इस रूम में जो प्रेशर है एयर का क्या वो बदल जाएगा? आंसर है नो, नेवर नॉट। तो प्रेशर क्या हो गया हमारा? इंटेंसिव, अमाउंट पे इंडिपेंडेंट करता है। इस रूम में जो टेम्परेचर है, जो रूम में रूम टेम्परेचर ही होगा, तो चाहे रूम बड़ा हो चाहे छोटा हो सर टेम्परेचर तो जो होगा वही होगा, तो वो भी क्या हो गया सर? इंटेंसिव। इस तरह से बेटा इस चीज़ को हमने कार्यक्रम को कंप्लीट करना है, ठीक है भाई। चलिए बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। अगले टर्म पे आते हैं बेटा, अगली टर्मिनोलॉजी हमारे लिए है वो है क्या? State Function और path Function, उसको भी जरा समझ लेते हैं, ठीक है। Thermodynamics में सर हमारे लिए जो अगली प्रॉपर्टी है वो है सर State Function और path Function, इसको भी जरा समझ लेते हैं। देखो बेटा ऐसी थर्मोडायनेमिक क्वांटिटी जो सिर्फ पॉइंट्स पे डिपेंड करती है, लोकेशन पे डिपेंड करती है, ठीक है, ऐसी थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी जिसमें चेंज की वैल्यू सिर्फ किस पे डिपेंड करती है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करती है, कि इनिशियल स्टेट क्या है, फाइनल स्टेट क्या है, ठीक है, उस पे डिपेंड करती है। तो वो चीज क्या होती है हमारी सर, वो चीज होती है हमारी state function, which depends only upon the value of initial system and final system. Change की वैल्यू सिर्फ इनिशियल और फाइनल सिस्टम पे डिपेंड करेगी, वो होते हैं State Function. लेकिन ऐसी थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी जिसमें चेंज की सिस्टम इनिशियल और फाइनल सिस्टम पे नहीं बल्कि उसमें कैसे हम पहुंच रहे हैं उसके प्रोसेस के नेचर पे डिपेंड करती है, वो होता है path Function. बच्चों समझिएगा, जैसे कि दोस्तों अगर मान लीजिए हमारे पास दो पॉइंट है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास दो पॉइंट है, एक हो गया इलाहाबाद में हो गया, एक हो गया हमारे लेट से बच्चों कानपुर में हो गया। तो बेटा इलाहाबाद से कानपुर तक की जो डिस्टेंस है वो सर क्या होगा, State Function या path Function? सर इलाहाबाद से कानपुर तक का जो डिस्टेंस है सर, डिस्टेंस हमारा डिपेंड करता है कि हम सर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक किस रास्ते से जा रहे हैं। तो जो डिस्टेंस की वैल्यू है, हम इलाहाबाद से कानपुर तक स्ट्रेट जा रहे हैं, हम इलाहाबाद से कानपुर तक सर अर्जेंटीना होते हुए जा रहे हैं, सर इलाहाबाद से कानपुर तक सर हम बलिया होते हुए जा रहे हैं, किस तरीके से हम जा रहे हैं सर, किस रूट से हम जा रहे हैं, उस रूट के ऊपर डिस्टेंस डिपेंड करेगा। तो डिस्टेंस एक ऐसा फंक्शन है जो किस पे डिपेंड करता है सर, प्रोसेस के नेचर पे डिपेंड करता है, हमने किस पाथ को फॉलो किया है, जिस पाथ को फॉलो किया उस पाथ में बेटा डिस्टेंस की वैल्यू अलग अलग आएगी, ठीक है। लेकिन डिस्प्लेसमेंट एक ऐसी चीज है जो दो पॉइंट के बीच का हमेशा सेम होगा, नो मैटर आप कोई सा भी पाथ फॉलो करें। तो डिस्प्लेसमेंट एक तरह से क्या है सर, State Function है, और डिस्टेंस क्या है सर, path Function है। बस इतना आप समझिए चीजें। अब बेटा जो भी हमारे State Function होते हैं ना, जो भी हमारे State Function होते हैं उनमें एफ ए बी को हम F B minus F A लिख सकते हैं। जो भी हमारे State Function होते हैं उनमें बेटा चेंज की वैल्यू को हम लोग सीधे सीधे final position minus initial position के डिफरेंस से हम लोग लिख सकते हैं, ये हम लोग State Function में कह सकते हैं। लेकिन path Function में सर ऐसा हम लोग नहीं कहेंगे, path Function में हम लोग ऐसा नहीं करेंगे।
यहां पे आपको सर मेंशन करना पड़ेगा आप किस प्रोसेस के ऊपर जा रहे हैं, दैट प्रोसेस के बारे में इंफॉर्मेशन हमारे लिए मैंडेटरी है। तो यहां पे बेटा प्रोसेस की इंफॉर्मेशन सर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप सीधे सीधे सर ये नहीं कर सकते हैं, ठीक है, ये चीज। अब इसमें बेटा जो की पॉइंट आपको याद रखनी, क्या याद रखनी है सर जी, जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट thermodynamic variable हैं, ठीक है सर, जितने भी हमारे सर इंपॉर्टेंट thermodynamic variable हैं, चाहे वो एंट्रोपी हो गया, चाहे internal energy हो गया, चाहे गिब्स फ्री एनर्जी हो गया, चाहे एंथैल्पी हो गया, ठीक है, ये सारे के सर क्या है सर, ये सारे के सारे क्या है सर, state function है। ये सारे के सारे क्या है सर, state function है, ठीक है। और हीट बेटा जी, हीट और वर्क सर जी, हीट और वर्क, ठीक है सर जी, हीट और वर्क ये हमारे क्या है सर, path Function होते हैं। इस चीज को सर हमने ध्यान रखना है। कई बच्चे कहेंगे सर कैसे हीट और वर्क सर हमारे path Function है। देखो बेटा हीट को समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन वर्क को देखिए सर मैं आपको साफ साफ बता सकता हूँ। बेटा देखिए, अगर मैंने आपको कहा कि जाइए चार राउंड, मतलब 400 मीटर का एक सर्कल है, जाइए उसको, उसको जाइए कंप्लीट करके आइए, तो मैं आपको बताऊंगा आपने कितना वर्क कंप्लीट किया। अब देखो बेटा, एक 400 मीटर का सर्कल है सर, समझिए सर, एक 400 मीटर का सर्कल है, ठीक है, आपको मैंने बोला जाइए इसे कंप्लीट करिए और मैं बताऊंगा आपको इसमें कितना वर्क कंप्लीट हो रहा है। देखो एक तरीका क्या है सर जी, हम लोग धीरे धीरे सर दौड़ करके सर हम लोग चले आ रहे हैं, ठीक है सर, बढ़िया से। तो हम लोग एक तरीका, हम लोग सर सीधे सीधे से दौड़ करके इसे कंप्लीट कर रहे हैं। एक तरीका क्या है सर, मैंने आपको बोला है आप सर सपाटे मारते हुए आइए, जैसे आजकल बड़ा एकदम चल रहा है सर, एकदम हॉट टॉपिक चल रहा है सर, मतलब हार्ड चैलेंज वाला जो है, ठीक है चीज़, तो उसमें से सपाटे मारते हैं। मैं कह रहा हूँ कि जाइए आप जाइए और हर बार जाइए दंड बैठक करते हुए चलिए, दंड बैठक करते हुए हर बार जाइए दंड बैठक करते हुए, मतलब हर एक कदम के बाद आपको दंड बैठक करना है, एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, इस तरह सर आपको कंप्लीट करना है। ये दूसरा तरीका हो गया। तीसरा तरीका क्या होगा, आप जाइए मुर्गा बन के कंप्लीट करिए, मुर्गा बन के आपको कंप्लीट करना है चार सौ मीटर। तीसरे चौथे बार में क्या है, आपको सांप की तरह लौटते हुए चलना है, आपको चलना है ही नहीं सर, आपको सांप की तरह लौटते हुए रेंगते हुए जाना है। तो आप समझ सकते हैं चारों केस में आपकी जो मेहनत लगेगी सर वो अलग अलग होगी, ठीक है। तो वर्क किस पे डिपेंड करता है कि मैंने आपको ये 400 मीटर का जो सर्कल है किस तरीके से कंप्लीट करने को बोला है, उसके ऊपर बेटा आपका वर्क डिपेंड करेगा, ठीक है। तो work and heat they are बेटा जी क्या, दे आर path Function. और उसके अलावा जितने भी enthalpy, entropy, Gibbs free energy, ये सारे के सारे क्या है सर, हमारे state function है। अब यहां पर एक बहुत ही बड़ी बात, यहां पर क्या एक बहुत ही बड़ी बात, क्या बहुत बड़ी बात, समझो जरा ध्यान से।
बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूं मैं, इतनी बड़ी बात कहना चाह रहा हूं कि मैं सोच रहा हूं कि उसके पहले थोड़ा सा एकदम काश हमारे पास कुछ ऐसी स्थिति होती कि हम थोड़ा सा साउंड इफेक्ट कर सके होते हैं, जैसे कि टीवी सीरियल में होता है ना कि रागिनी निकल जाओ यहाँ से, निकल जाओ यहाँ से, निकल जाओ, मतलब तीन बार बोलें। ऐसे हमारा ही मन करे कि हम भी इस चीज़ को तीन बार बोलें हम, लेकिन क्या करें, नहीं है चीज़ें, नहीं है। दोस्तों मैं आपको कुछ दिन, मैं आपको बहुत जल्दी अपनी टीम के साथ मिलाऊंगा। हमारी जो टीम जो लगी रहती है आपके लिए डिलीवर करने के लिए, वो उनके साथ मैं आपको मिलाऊंगा, तो आपको समझ में आएगा कि हम क्यों नहीं बेटा ये साउंड इफेक्ट दे पा रहे हैं, ठीक है, ये चीज़। बट खैर चलिए, भाड़ में जाए साउंड इफेक्ट, तेल लेने जाए, गोली मारो साले को, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट बात है उस पर आते हैं चीज़ें, ठीक है। प्लीज़ फोकस, फोकस, आपको बेटा मेरे साथ कनेक्शन बनाना है। एक बहुत ही बड़ी मैं बात आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, प्लीज़ बेटा इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। सब लोग तैयार हैं? एकदम सही बात। बेटा देखो, जितने भी state function हैं सर जी, जितने भी सर state function होते हैं वो सर साइक्लिक प्रोसेस में, ये चीज बेटा समझना है, साइक्लिक प्रोसेस में सर जितने भी साइक्लिक प्रोसेस होते हैं उनमें हम जहां से चल रहे हैं सर घूम पर के वहीं पे आ रहे हैं, जहां से चल रहे हैं वहीं से घूम के आ रहे हैं, जहां से चल रहे हैं बेटा वहीं से घूम करके आ रहे हैं। तो जितने ही बेटा state function होते हैं साइक्लिक प्रोसेस में, चाहे मैं डेल्टा एस कैलकुलेट करूं, चाहे मैं डेल्टा एच कैलकुलेट करूं, चाहे मैं डेल्टा जी कैलकुलेट करूं, चाहे मैं डेल्टा यू कैलकुलेट करूं, साइक्लिक प्रोसेस में बेटा इन सभी में जो चेंज की वैल्यू है सर वो क्या होगी, जीरो होगी। बहुत बड़ी बात मैंने बोल दी सर। इसके ऊपर पता नहीं कितनी बार बेटा आईआईटी वाला हमको कहीं ना कहीं तरीके से बेटा घुमा करके हमसे पूछता है वो चीज़ें, ये चीज़ समझिए सर। मैंने बोला ना आज का जो लेक्चर है सर, आप कहोगे तो सर कुछ भी नहीं है, अगर कहोगे तो सब कुछ है। इतना बड़ा है कि सर सारा का सारा खेल ही आज के लेक्चर में हमने बता दिया है। बच्चे कहते हैं कि सर अचानक सर टीचर कब कौन सा फॉर्मूला घुसेड़ देता है। अरे भैया टीचर ने सब कुछ बताया होता है, सारे टीचर ये सारी चीजें बताते हैं, सारे टीचर ये सारी चीजें बताते हैं, लेकिन तुम लोगों का जो अटेंशन स्पैन है ना उस पर हम परेशान है चीजें। रील देख देख करके तुम लोगों ने पूरा एकदम बवाल काट रखा है चीजें। तुम लोगों को चाहिए तुरंत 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 मैगी चाहिए, तुरंत ये चाहिए। नो बेटा, you need to spend time. आप रातों रात करोड़पति नहीं बन सकते हैं, आप रातों रात अरबपति नहीं बन सकते हैं। हर चीज़ के लिए बेटा होता है। आप वीडियो तो देख लेते हो उस, उस, उस सेलिब्रिटी का कि उसने हजार करोड़ की कंपनी बना ली, उसने सौ करोड़ की कंपनी, एक करोड़ की कंपनी बना ली, लेकिन उसके पहले जो उसने मराई होती है उसके बारे में भी तो सोचो। उसने जो कैसे अपने आप को बेटा डीमोटिवेट होकर के मोटिवेट हुआ उसके बारे में तुमको नहीं पता ना। अब जैसे कि दोस्तों क्या बताएं, आज से दो साल बाद, आज से बच्चों दो साल बाद हम लोग के बहुत सब्सक्राइबर होंगे, हम लोग बहुत बड़े बेटा हम लोग लेवल पे पहुंच जाएंगे। लेकिन दो साल बाद बच्चे जो हमारी जो वीडियोस को देखेंगे उन्हें नहीं पता ना कि हमने किस कैसे घिसा है, हम लोग हम लोगों ने अपनी जर्नी कैसे स्टार्ट की हुई है।
दो बच्चों को, दस बच्चों को, सौ बच्चों को पढ़ाते थे हम लोग आराम से यूट्यूब पे, तो वो सब उनको नहीं पता होगा ना। हम लोग की छोटी सी फैमिली थी जो अभी कल दस हज़ार सब्सक्राइबर हमारे पूरे हो जाएंगे, फिर आगे चल के अभी दस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होने में जो मज़ा है ना, वो दस मिलियन सब्सक्राइबर पूरे होने में बाद में नहीं मज़ा आएगा, क्योंकि तब तो क्या होता है कि इंसान बड़ा लेम बैक हो जाता है चीज़ें, वो सब चीज़ को बड़ा फॉर ग्रांटेड ले लेता है। लेकिन मज़ा क्या है, ये स्ट्रगल में है मज़ा, ठीक है। तो मुन्ना लाल, सारे टीचर ये सारी चीज़ें बताते हैं, आपने पहले नहीं सुना लेकिन अब सुनो। क्या कि जितने भी बेटा जो state function होते हैं उनमें साइक्लिक प्रोसेस अगर दिया हुआ है, साइक्लिक प्रोसेस मतलब जहां से चले वहीं से आगे, जहां से चले वहीं से चले आए, जहां से चले वहीं से आगे, इन सभी में चेंज की वैल्यू साइक्लिक प्रोसेस में क्या होगी, जीरो होगी, जीरो होगी, जीरो होगी, जीरो होगी, जीरो होगी, जीरो होगी। यस सर, ये चीज़ है। और अगर हमारे पास क्या है, path Function है, तो बेटा उसके लिए साइक्लिक प्रोसेस में वैल्यू जीरो नहीं होगी, वो आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी सर, ठीक है। वर्क की वैल्यू सर साइक्लिक प्रोसेस में जीरो नहीं होगी। आप 400 मीटर का सर चक्कर मार करके आए हो सर, आप 400 मीटर का चक्कर मार के, हमने कहेंगे, हम कहेंगे सर वर्क डन जीरो ना, no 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 never not. हमें नहीं पता फिजिक्स में क्या होता है, वो भाड़ में जाए फिजिक्स, हमको फिजिक्स पढ़ानी नहीं आती, हमें पता भी नहीं, हम सिर्फ केमिस्ट्री से मतलब है हमारा, ठीक है। ये चीज़ फिजिक्स से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें केमिस्ट्री से मतलब है। केमिस्ट्री वाला जो वर्क होगा सर वो साइक्लिक प्रोसेस में सर नॉन जीरो होगा, ठीक है। चलिए सर जी, बहुत ही अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल, क्या बात है। ओके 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 ओके। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। क्या सर शेयर करना चाहता हूं? एक और चीज़, ठीक है। मान लीजिए मैं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जा रहा हूं, मान लीजिए मैं पॉइंट ए से बी तक जा रहा हूं, तो एक, ठीक है, मान लीजिए बेटा मैं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जा रहा हूं, और पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाने में मेरी जो चेंज इन एंट्रोपी है delta S A B, S क्या होता है बेटा, एंट्रोपी होती है। एंट्रोपी जिसको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, बस चार चीजें यूज कर लो, U G H S, U G H S, U G H S. U मतलब इंटरनल एनर्जी, जी मतलब गिब्स फ्री एनर्जी, एच मतलब एंथैल्पी और एस मतलब एंट्रोपी। ये चार वर्ड्स बस लिख लो, कुछ कुछ होते हैं। और क्या होते हैं सर, इनकी वैल्यू होती है सर आगे पूरी सर thermodynamics में पूरा इसी को ही हमने पढ़ना है, ठीक है। और ये जो होते हैं सर, ये हमारे पहली बात तो हमारे एक्सटेंसिव thermodynamic variable है, अमाउंट पे डिपेंड करते हैं, और दूसरा सबके सब क्या है सर, state function है, ठीक है। तो बेटा मान लीजिए जैसे मैंने चेंज इन एंट्रोपी की मैंने बात की डेल्टा एस ए बी, अब आपको मान लीजिए एक अलग प्रोसेस भी सर दे दिया गया, A C B. तो बेटा चूंकि एस हमारा क्या है, चूंकि एस हमारा सर state function है, तो नो मैटर मैं ए से बी तक सीधे जाऊं या फिर मैं ए से बी तक मैं सी के रास्ते जाऊं या फिर मैं ए से बी तक, ये सारी वैल्यू सेम होंगी। रीजन क्या है बेटा, क्योंकि एस क्या है सर हमारा state function है, एस हमारा क्या है सर, state function है। तो इस बातों को बेटा आपने भले ही बेटा सवालों में बहुत बार देखा होगा, लेकिन अब आपको बेटा इन चीजों को क्या करना है सर, फील करना है। अब आपको सर इन चीजों को क्या करना है सर, फील करना है, फील करना है बेटा इस चीज को। ये चीज आप समझिए, मतलब शुरुआत में मुझे thermodynamics से मतलब ही नहीं है, मुझे बस ये टर्मिनोलॉजी से मतलब है, ठीक है। मेरे बच्चे इन चीजों के लिए क्लियर रहेंगे तभी देखिए भाई सारा का सारा खेल हो पाएगा। तो सबसे पहली चीज दोस्तों, क्या आपने इंटेंसिव एक्सटेंसिव देखा कि सर इंटेंसिव thermodynamic variable क्या है, एक्सटेंसिव थर्मो, फिर उसके बाद बेटा आपने state function path Function आपने समझाया चीजें, ठीक है, ये चीजें। और इनकी बहुत ज्यादा फीलिंग आना नहीं जरूरी है, इनकी सर बहुत ज्यादा सर फीलिंग आना नहीं जरूरी है, लेकिन आपके लिए सर क्या जरूरी है, आपको सर इन टर्म्स को सर पता रखना सर जरूरी है कि कौन state function है, कौन path Function है, ठीक है, कौन इंटेंसिव है, कौन एक्सटेंसिव है, ये सर हमको जानना ज्यादा आवश्यक है, ठीक है, ये चीज। तो दैट्स आवर लाइफ इज। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। चलिए सर जी अब हम लोग चलते हैं कहाँ पे सर, Reversible और Irreversible Process के लिए। अब हम लोग कहाँ चलते हैं सर, Reversible और Irreversible Process के लिए कि सर जी Reversible और Irreversible Process क्या होता है, इसको जरा समझते हैं। अब देखो बेटा Reversible और Irreversible Process क्या होते हैं इसको समझिए। देखिए इसकी लैंग्वेज पे मत जाइए कि सर Reversible मतलब ये, इरिवर्सिबल मतलब ये, ना नो नेवर नॉट, ठीक है। Reversible और इरिवर्सिबल को सर आप इस तरह से मत समझिए, ठीक है। ये Reversible और इरिवर्सिबल को आप इक्विलिब्रियम के तरीके से भी नहीं समझेंगे कि सर Reversible रिएक्शन और इरिवर्सिबल रिएक्शन, नहीं सर वहां से भी नहीं जाना है। ये thermodynamics का Reversible इरिवर्सिबल एक अलग प्रक्रिया है बेटा। Reversible इरिवर्सिबल से हमारा मतलब होता है कि अगर कोई प्रोसेस बेइंतहा बहुत धीरे धीरे होता है, अगर कोई प्रोसेस बेइंतहा बहुत धीरे धीरे होता है, इतना धीरे धीरे होता है कि आपको लगता है वो प्रोसेस रुका हुआ है, ठीक है। अगर कोई प्रोसेस बेटा बेइंतहा बहुत धीरे धीरे होता है, इतना धीरे धीरे होता है कि आपको लगता है सर वो प्रोसेस रुका हुआ है, तो इस तरीके के प्रोसेस को क्या कहते हैं सर, Reversible Process, क्योंकि वो प्रोसेस इतना धीरे धीरे है, इतना स्लो स्पीड से हो रहा है कि आप हल्का सा एफर्ट लगाओगे तो बेटा वो प्रोसेस की जो दिशा है सर वो बदल जाएगी, ठीक है, ये चीज, क्योंकि बहुत धीरे धीरे हो रहा है तो उसमें जो ड्राइविंग फोर्स है वो बहुत स्मॉल है। आप हल्का सा पुश लगाओगे सर वो प्रोसेस अपना रिवर्स डायरेक्शन कर लेगा, ये कहने का मतलब है। आप इससे कैसे समझते हो हमें इससे लेना देना नहीं है, आपको बस ये समझना है सर Reversible Process की डेफिनेशन केमिस्ट्री में क्या है। Reversible Process वो प्रोसेस जो बेइंतहा बहुत धीरे धीरे होते हैं, इतने धीरे धीरे होते हैं कि आपको लगता है वो प्रोसेस हो ही नहीं रहे बल्कि रुके हुए हैं। इनको Reversible इसलिए कहते हैं क्योंकि इनमें हल्का सा बेटा फोर्स अगर हम इन्हांस कर दें, हल्का सा फोर्स अगर हम बढ़ा दें, तो इनका जो प्रोसेस है उसको रिवर्स डायरेक्शन में हो जाता है। ये कहने के मतलब है। अभी थोड़ा सा बेटा पेशेंस रखिए वो। और इरिवर्सिबल प्रोसेस क्या है, जो एक झटके में होता है। जैसे गैस, मान लीजिए हमारे पास सिलेंडर है, गैस सिलेंडर है, मैंने उसका नॉब खोला तो गैस एक झटके में बेटा बाहर आ रही है, एक झटके में बेटा बाहर आ, डीओ वाले स्प्रे को हमने ऐसे ऐसे किया, ये चीजें। तो ये सब क्या है सर, इरिवर्सिबल प्रोसेस है, क्योंकि एक एक फोर्स के साथ होते हैं, एक एक स्पीड के साथ होते हैं, ठीक है। गुब्बारा अचानक से फट गया, वो इरिवर्सिबल प्रोसेस है, एक झटके में हुआ, एक इंस्टेंस में हुआ, तो वो हमारे साथ केमिस्ट्री में इरिवर्सिबल प्रोसेस। तो रिवर्सिबल प्रोसेस जो धीरे धीरे होते हैं, इरिवर्सिबल प्रोसेस जो एक झटके में होते हैं, ठीक है। ये चीज, ये इनके कहने का मतलब होता है, ठीक है, ये चीज। अब ये रिवर्सिबल इरिवर्सिबल जानना हमारे लिए बेहद आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि जो वर्क होता है ना, वर्क, बेटा ध्यान सुनना, जो मैं अपने अगली लाइन बोलने जा रहा हूं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सर जी जो वर्क होता है ना, वर्क, क्या sir work? Yes sir. Sir जो वर्क होता है, वर्क चूंकि क्या है, path Function है। वर्क क्या है सर, चूंकि path Function है, तो बेटा वर्क का फॉर्मूला रिवर्सिबल प्रोसेस और इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए अलग अलग होता है। क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला? बेटा वर्क एक तरह का क्या है, path Function है। अलग अलग टाइप के प्रोसेस में वर्क की वैल्यू अलग अलग होगी, तो इसीलिए वर्क का फॉर्मूला रिवर्सिबल टाइप के प्रोसेस के लिए अलग फॉर्मूला लगता है और वर्क का फॉर्मूला इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए अलग होता है। सेम चीज हीट के लिए भी लगी, क्योंकि हीट भी हमारा क्या है सर, path Function है, ठीक है। तो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल की पहचान करना बहुत आवश्यक है। प्रोसेस रिवर्सिबल है इरिवर्सिबल है बेटा, इसकी पहचान करना बहुत आवश्यक है। प्रोसेस रिवर्सिबल है इरिवर्सिबल है, इसकी पहचान करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब तक आप पहचानोगे नहीं कि प्रोसेस रिवर्सिबल है इरिवर्सिबल, तब तक आप वर्क कैलकुलेट करने में सर सही फॉर्मूले का भी उपयोग नहीं करोगे। ये सर यहां पर सीन है, ठीक है। तो बेटा जी Reversible and irreversible process, ठीक है। ऐसा प्रोसेस जो बेइंतहा बहुत धीरे धीरे होता है, स्लो स्पीड से होता है, इनफाइनाइट स्टेप में होता है, दैट इज रिवर्सिबल. और एक ऐसा प्रोसेस जो काफी तेजी से होता है, एक झटके में होता है, एक, एक, एक फोर्स के साथ होता है, वो हमारा इरिवर्सिबल, ठीक है। ये इसका मतलब होता है। अब बेटा देखो इसको समझने का तरीका क्या है। हमारे पास दो सेम फिगर आ गई हैं, तो हम सभी फिगर को मारते हैं गोली। जो मेन फिगर चाहिए थी वो नहीं आ पाई, कोई बात नहीं, ठीक है। ये चीज अब समझिए जरा बेटा। देखिए मान लीजिए सर हमारे पास क्या है, हमारे पास एक गैस का एक सिलेंडर है, इसके अंदर हमने एक पिस्टन लगा दिया है। पिस्टन वही जो आगे पीछे होता है, हमारे पास पिस्टन है।
ये रहा पिस्टन दोस्तों, ये रहा पिस्टन, ये देखिए ये पिस्टन, ये ये जो है ना सर, यही हमारा पिस्टन है, ठीक है सर। ये जो आगे पीछे हो सकता है इसे कहते हैं पिस्टन, ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। तो हमारे पास सर एक सिलेंडर है, उसमें सर पिस्टन लगा हुआ है, बहुत अच्छी बात है। इसके अंदर सर गैस है, हमने इसके ऊपर बेटा बालू रख दी है, ठीक है, हमने इसके ऊपर क्या सर बालू रख दी है, सैंड रख दी है, ठीक है। अब चूंकि हमने इसके ऊपर सर बालू रख दी है तो एक वेट रख दिया है, अंदर गैस है, तो वेट दबाएगा गैस को, और तब तक दबाएगा जब तक कि अंदर का जो प्रेशर है वो इस वेट को क्या ना कर ले सर, बैलेंस ना कर ले, ठीक है। तो अंदर ऊपर से लगने वाला फोर्स और नीचे से लगने वाला फोर्स जब तक बराबर नहीं हो जाते हैं तब तक वो इसको दबाएगा, और एक ऐसा पॉइंट आए कि अंदर इतना प्रेशर एक्सर्ट हो जाएगा कि वो इस बेस, इस, इस वेट को बैलेंस कर देगा, ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। अब बेटा एक चीज़ समझना, बेटा एक चीज़ समझना, अगर मैं ऊपर से बेटा वेट को हटाऊंगा तो ये पिस्टन क्या होगा, एक्सपैंड करेगा। देखो बेटा, अगर मैं ऊपर से फोर्स को अगर मैं हटाऊंगा तो ये पिस्टन क्या होगा, एक्सपैंड करेगा। जैसे ये देखिए पिस्टन देखिए एक्सपैंड कर रहा है, बहुत धीरे धीरे कर रहा है लेकिन एक्सपैंड कर रहा है, ठीक है, समझिए बच्चों। अगर मैं ऊपर से लगाए गए फोर्स को हटा दूंगा तो ये पिस्टन क्या होगा सर, एक्सपैंड करेगा, ये पिस्टन सर एक्सपैंड करेगा, ठीक है, ये चीज़ है, ठीक है, ये चीज़ है। अब बेटा एक चीज़ समझिए, अगर मान लीजिए मैं ऊपर से इस वेट को मैं हटाऊंगा तो ये गैस हमारी क्या होगी, एक्सपैंड करेगी। लेकिन दोस्तों मैं इस वेट को कैसे हटा रहा हूं, मैं मैं एक एक दाना में हटा रहा हूं, मैं एक एक दाना मैं यहां से हटा रहा हूं, मैं यहां से एक एक दाना में हटा रहा हूं, delta M delta M mass को मैं यहां से हटा रहा हूं। तो अब ये बताइए, जो पूरा का पूरा जो वेट है, मैं इसको कितने स्टेप में मैं इसको हटा रहा हूं, मैं इसको इनफाइनाइट स्टेप में हटा रहा हूं। हर बार जब मैं वेट को बेटा हटाऊंगा तो पिस्टन थोड़ा सा एक्सपैंड करेगा, लेकिन इतना थोड़ा सा एक्सपैंड करेगा कि आपको लगेगा कि एक्सपैंड हुआ ही नहीं है, ठीक है, ये चीज। और ये कितने स्टेप में पूरा एक्सपेंशन होगा, इनफाइनाइट स्टेप में होगा, इनफाइनाइट टाइम होगा। तो ये जो एक्सपेंशन ऑफ गैस है, ये क्या है सर, हमारा रिवर्सिबल एक्सपेंशन ऑफ गैस है, ठीक है, ये चीज। अब वहीं हमने बेटा मान लीजिए सर ऐसे काम किया था, हमने गैस रखा है, पिस्टन लगाया हुआ, हमने इसके ऊपर बेटा पांच अलग अलग ब्लॉक्स हमने रख दिए हैं। अब बेटा क्या है, मैं एक ब्लॉक को मैंने हटाया, जैसे ही ऊपर से एक सर्टेन वेट कम हुआ, गैस एक लेवल पे एक्सपैंड हो गई। फिर मैंने एक दूसरे वेट को हटाया, तीसरे को हटाया, चौथे को हटाया, पांचवें को हटाया। तो ये क्या है सर, ये फाइनाइट स्टेप में हो रहा है। हर बार जब मैं वेट को हटाऊंगा, हर बार जब मैं बेटा वेट को हटाऊंगा तो गैस एक सर्टेन अमाउंट में बेटा एक्सपैंड करेगी, ठीक है। और हमको ये प्रोसेस दिखेगा, ये प्रोसेस हमको सर दिखेगा सर होते हुए, हम इसको फील कर सकते हैं। और ये प्रोसेस क्या इतना धीरे धीरे हो रहा है कि हम इसको देख ही नहीं पाएंगे। तो ये है हमारा क्या सर, रिवर्सिबल एक्सपेंशन और ये है हमारा क्या सर, इरिवर्सिबल एक्सपेंशन। बेटा इरिवर्सिबल एक्सपेंशन एक झटके में होता है, यहाँ पर गैस वेट से जैसे ही वेट हमने हटाया एक झटके में बेटा गैस हमारी एक्सपैंड हुई, तो ये सर यहाँ पर सीन है, ठीक है। That is reversible and irreversible process, यही हमको समझना है। अब ये रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल को पहचान करना काहे को जरूरी है बेटा? रिवर्सिबल इरिवर्सिबल को पहचान करना इसलिए जरूरी है, सुनो ध्यान से बेटा, रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल को सर पहचान करना इसलिए जरूरी क्योंकि इसी से सर हम वर्क में लगने वाला सही फॉर्मूला लगा सकते हैं। रिवर्सिबल प्रोसेस में वर्क के लिए अलग फॉर्मूला लगता है, इरिवर्सिबल में सर वर्क के लिए अलग फॉर्मूला लगता है, ठीक है, ये चीज समझिएगा जरा। तो रिवर्सिबल प्रोसेस और इरिवर्सिबल प्रोसेस में सर वर्क के लिए अलग अलग फॉर्मूले होते हैं, ठीक है, ये चीज। अब देखो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल की पहचान तो हम, मतलब इसका मतलब तो हम समझ गए हैं, ठीक है। अगर प्रोसेस क्या होगा, रिवर्सिबल होगा, तो बेटा यहां पर वर्क हम कैसे लगाएंगे, minus integral of P dot D V, V initial से वी फाइनल। ये सर यहां पे वर्क को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है, किसके लिए, रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए। रिवर्सिबल प्रोसेस में वर्क हमेशा बेटा कैसे कैलकुलेट होता है, इंटीग्रेशन से। वाई इंटीग्रेशन? क्योंकि अगर कोई बच्चे थोड़े से मैथ्स को समझते हैं तो जानते होंगे सर इंटीग्रेशन क्या एरिया अंडर कर्व है, और इंटीग्रेशन कब करते हैं, जब हम मतलब एक तरह से समेशन होता है, जब कोई चीज़ में बहुत सारे स्टेप्स होते हैं तो उसको सीधे सीधे ऐड नहीं कर सकते, वहां पे इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो इंटीग्रेशन एक तरह का एडिशन होता है, किसका एडिशन सर, इनफाइनाइट पॉइंट का एडिशन, इनफाइनाइट स्टेप का एडिशन। तो delta W reversible is minus P dot D V, V initial से वी फाइनल। और अगर प्रोसेस सर इरिवर्सिबल है तो यहां पे सर जो डेल्टा डब्ल्यू होगा ये सर कैसे होगा, minus P external into delta V. Irreversible process के लिए सर वर्क डन का जो फॉर्मूला होगा minus P external into delta V. Sir ये यहाँ पे सर फॉर्मूला हमारा लगेगा, बहुत अच्छी बात है sir, minus P dot D V and minus P external dot delta V, ठीक है सर। ये हमारे सर यहाँ पर आप दो चीज़ों को ध्यान रखिए, irreversible process and reversible process, ठीक है सर, ये दो यहाँ पर चीज़ें। चलिए सर समझ में आ गया, हमने सर ये दो फॉर्मूले लगाने हैं, लेकिन पहचानेंगे कैसे कि सर प्रोसेस रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है, इसको भी समझिए। देखिए बच्चों एक चीज समझिए, अगर सवाल में आपको सीधे सीधे गिवन है कि भैया जो प्रोसेस है ये रिवर्सिबल है, तो आप समझ ही जाओगे सर बोल दिया रिवर्सिबल तब का दिक्कत है, ठीक है, ये बात है। अगर आपको बेटा प्रोसेस में कोई भी बेटा वेल डिफाइंड ग्राफ है, अगर आपको बेटा प्रोसेस में कोई भी वेल डिफाइंड ग्राफ है तो भी बेटा समझ जाना वो रिवर्सिबल प्रोसेस है। काहे को, मान लीजिए बेटा आपको वीटी डायग्राम दिया हुआ है इस तरह से, तो बेटा इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में क्या है, इनफाइनाइट पॉइंट है, तो ये जो प्रोसेस है इनफाइनाइट स्टेप में हो रहा है, क्योंकि एक लाइन में सर इनफाइनाइट पॉइंट होते हैं, तो यहाँ पर भी हम इस प्रोसेस को सर इनफाइनाइट स्टेप में ब्रेक कर सकते हैं। ये भी सर हमारे पास क्या है सर, रिवर्सिबल प्रोसेस है। तो गिवन दिया हो सकता है, प्रोसेस में सर वेल डिफाइंड ग्राफ बना हुआ है तो भी कह देंगे सर ये रिवर्सिबल है, ठीक है, ये चीज़ ठीक है। हमारे पास कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, कोई भी बेटा हमारे पास मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है तो भी वो रिवर्सिबल है, जैसे पीवी स्क्वायर बराबर कांस्टेंट, पीवी बराबर कांस्टेंट, V by T बराबर कांस्टेंट। इस तरह से बेटा अगर कहीं पे कोई मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है तो भी सर हम मान जाएंगे कि जो हमारा गिवन प्रोसेस है सर वो रिवर्सिबल प्रोसेस है। ये तीन तरीके होते हैं सर क्या रिवर्सिबल प्रोसेस को सर पहचानने के, ठीक है, ये चीज़ है। अगली चीज बेटा, अगर मान लीजिए प्रोसेस हमारे पास क्या है सर, इरिवर्सिबल है सर, अगर मान लीजिए हमारे पास प्रोसेस क्या है सर, इरिवर्सिबल है, तो बेटा जी ध्यान रखना सर इरिवर्सिबल प्रोसेस में आप पहचानो कैसे कि प्रोसेस आपका इरिवर्सिबल है। बेटा इरिवर्सिबल प्रोसेस में हमको सर एक ही तरीका होता है सर क्या पहचानने का, वो क्या है सर, एक्सपेंशन, ठीक है बेटा, गैस का expansion against constant external pressure, gas का एक्सपेंशन अगेंस्ट बेटा कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर। सर ये जो है ना सर इरिवर्सिबल प्रोसेस की सर ये बहुत ही पेट लाइन है, इरिवर्सिबल प्रोसेस की सर ये बहुत ही पसंदीदा लाइन है कि एक्सपेंशन या फिर compression of gas against constant external pressure, इस लाइन से सर हम लोग पहचान लेते हैं कि जो प्रोसेस हमारा सर वो इरिवर्सिबल है। ये लाइन कहीं पर भी तुमको दिखी समझ जाओ बेटा कि प्रोसेस क्या है, इरिवर्सिबल है। और वहां पे कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, minus P external into delta V, minus P external into delta V. अब जरा इस चीज को समझते हैं बेटा, जरा अपने आप को जरा इस सिचुएशन बेटा इमेजिन करके देखो कि आपके पास यहां पर बेटा एक एक किलो के सर पांच वेट हैं, ठीक है, एक एक किलो के पांच वेट हैं, और गैस में पिस्टन को सर हमने वेट से सर दबा रखा है। अब जैसे ही तुमने इस वेट को उठाया, इमेजिन करना उस सिचुएशन को जब तुमने वेट को तुमने उठाया, वेट को तुमने उठाया, ठीक है, पहले अंदर का प्रेशर बाहर का प्रेशर सेम था, लेकिन जैसे ही तुमने इस वेट को उठाया तो अंदर का प्रेशर ज्यादा हो गया, क्योंकि ऊपर से तुमने वेट कम कर दिया तो अंदर का बेटा प्रेशर ज़्यादा हो गया है क्योंकि तुमने ऊपर का वेट कम कर दिया। अब लेकिन बेटा एक चीज़ ध्यान रखना, अब ये जो गैस होगी अंदर का प्रेशर ज़्यादा ऊपर का प्रेशर कम, तो ये गैस एक्सपैंड करेगी। लेकिन जब ये एक्सपैंड करेगी उस एक्सपेंशन के दौरान, उस एक्सपेंशन के दौरान ऊपर से जो दबाव लग रहा है वो कितने का दबाव लग रहा है सर? वो दबाव लग रहा है चार किलो वेट का। ऊपर से जो दबाव लग रहा है वो किसका दबाव लग रहा है? चार किलो वेट का और एटमॉस्फेरिक प्रेशर का। तो हमारी गैस उड़ रही है, हमारी गैस धक्का दे रही है, लेकिन जो धक्का दे रही है किसको? ऊपर से लगने वाले दबाव कांस्टेंट है। ऊपर से लगने वाला दबाव क्या है? कांस्टेंट है। चार किलो का दबाव और वन एटीएम प्रेशर का दबाव, इसको लेते हुए इसे धक्का देके वो एक्सपैंड कर रही है। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, ये जो प्रोसेस है जिसमें पांच वेट हमने रखे हुए हैं, यहां पर पांच अलग अलग इरिवर्सिबल प्रोसेस होंगे, पांच अलग अलग इरिवर्सिबल प्रोसेस, पूरा एक इरिवर्सिबल प्रोसेस नहीं, पांच अलग अलग इरिवर्सिबल प्रोसेस है। क्योंकि पहली बार जब तुमने वेट हटाया तो गैस कुछ एक्सपैंड की, ये जो कुछ एक्सपैंड की ये एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है, क्योंकि इस इरिवर्सिबल प्रोसेस में ऊपर से दबाव कितना है सर? चार किलो वेट और एटीएम प्रेशर का। फिर जब तुमने दूसरा वाला वेट हटाया तब क्या होगा? तब गैस फिर एक्सपैंड करेगी। अब ये सेकंड इरिवर्सिबल प्रोसेस है, काहे को? क्योंकि अब इस प्रोसेस के दौरान गैस किसको धक्का दे रही है? तीन किलो वेट। पहले किसको धक्का दी थी? चार किलो वेट। अब किसको धक्का दी? तीन किलो वेट और एटीएम प्रेशर। फिर जब इसको हटाएंगे तब दो किलो वेट को धक्का दे रही है, फिर इसको हटाएंगे तब एक किलो वेट को। तो ये जो है हमारा जिसमें गैस झम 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 बुक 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 बुक, ये जो गैस जो बेटा एक्सपैंड कर रही है ये सर्टेन इरिवर्सिबल प्रोसेस का कलेक्शन है, ठीक है। और ये क्या है? इसमें तो इनफाइनाइट स्टेप है, इसमें तो इनफाइनाइट स्टेप है, ये पूरा इनफाइनाइट स्टेप से भरा हुआ प्रोसेस है। एक एक दाना हट रहा है, गैस धीरे धीरे एक्सपैंड करती जा रही है चीजें, ठीक है। यहाँ पे delta X delta M mass हट रहा है, तो पहले का फोर्स और बाद के फोर्स में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, प्रोसेस भी बहुत धीरे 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 एक्सपैंड कर रहा है, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है। बस इतना ध्यान रखिए, बस बेटा इतना ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट में बेटा जाने की आवश्यकता नहीं है आपको, उससे मतलब है कि सर जो आपके सवाल लगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा बेटा फिजिकल केमिस्ट्री में, बहुत ज़्यादा फिजिकल केमिस्ट्री में, चाहे आप जेई की तैयारी करें, नीट की तैयारी करें, बहुत ज़्यादा थ्योरी में समय देना is a waste of time, बहुत ज़्यादा थ्योरी में समय देना is a waste of time. लेकिन हाँ, उतनी थ्योरी आपको पता होनी चाहिए जो आपके सवालों के लिए सर आवश्यक है। बच्चे जो हमसे पढ़ते हैं वो जानते हैं कि मैं फिजिकल केमिस्ट्री मोस्टली मुझे सवाल कराने पसंद आते हैं, ठीक है। सवाल कराने, आप सवालों में सर जितना समय स्पेंड करिए वो चीज़ मज़ेदार है, अलग अलग वैरायटी के सवाल करिए वो चीज़ सही है, ठीक है। लेकिन सर रिवर्सिबल क्या है, क्यों है, इसको रिवर्सिबल ही क्यों कहा, ये पुराना वाला नया वाला, ये सब नहीं बेटा, बस ये है चीज़ें इस thermodynamics में, इससे मतलब रखिए। State Function ये है, path Function ये है, इंटेंसिव एक्सटेंसिव ये है, बस इतनी चीज़ें।
चलिए सर, बहुत ही अच्छी बात है। आप में से कई लोग सोच रहे हैं सर आपने कहा था पाँच करोड़ रुपया देंगे, वो कब मिलेगा? मिलेगा, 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 डोंट वरी, डोंट वरी। इतना सारा गेहूं हुआ है हमारे युगांडा के खेत में, क्या बताएं, इतना गेहूं हुआ है, इतना गेहूं हुआ है कि पूरा का पूरा मतलब हम सऊदी अरब को बेटा हम रोटी खिला सकते हैं। बहुत अच्छी पैदावार हुई है। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है। तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics, अब आते हैं बच्चों किस पे, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पे। मेरा मन आज फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पे जाने का नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, बहुत ही बेटा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। इसके लिए पूरी एक नई एनर्जी के साथ हमें आना चाहिए। तो मैं आज फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पे नहीं आऊँगा, ठीक है। इस पे हम लोग कल के लेक्चर में हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पढ़ेंगे। आज हमने जो टर्मिनोलॉजीज पढ़ी है, आज हम लोग इतने पे ही सर हम स्टिक करते हैं, ठीक है, ये चीज़ें। चलिए सर, तो थोड़ा सा मैं सवालों पे आ जाता हूँ मैं आज, ठीक है। आज स्टार्ट करते हैं, आज स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे बेटा अपना मोमेंटम बढ़ेगा, डोंट वरी, ठीक है। सात से आठ लेक्चर में पूरा ये thermodynamics कंप्लीट करा दूंगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम दस लेक्चर, क्योंकि थर्मोकेमिस्ट्री भी है, ठीक है। लेकिन जो पढ़ाएंगे पूरा कंप्लीट पढ़ाएंगे, पूरा अल्टीमेट लेवल तक पढ़ाएंगे, उसकी आप चिंता मत करिए। चलिए सर, थोड़ा सा मोमेंटम गेन करने दीजिए हमको, ये चीज़ें थोड़ा सा आप लोगों के भी फीडबैक आने दीजिए कि सर क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, क्या चीज़ जो कुछ है सही है कि गलत है। Give whether following properties are intensive और एक्सटेंसिव। अच्छा आ गया इंटेंसिव एक्सटेंसिव का सवाल, और इस सवाल के लिए हम आपको दस लाख रुपए प्रति व्यक्ति को देंगे। जो जो बच्चा इस सवाल का आंसर देगा अपने आधार कार्ड को बैंक अकाउंट से लिंक करा दे और हमको बता दे कि सर आपका ये सवाल आ, सही हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर सही हुआ है तो हम आपको दस लाख रुपए इस सवाल के लिए हम देंगे, ठीक है। ये चीज़ दस क्यों, हर एक ऑप्शन के लिए दस लाख है ना, टोटल चालीस लाख रुपए है, क्योंकि चार ऑप्शन है ना, तो चारों के लिए सर हमको क्या करना है, सर आपको चालीस लाख रुपए देंगे, हर प्रत्येक ऑप्शन के लिए दस दस लाख रुपए, ठीक है। तो अपने आधार कार्ड को बैंक अकाउंट से लिंक करा दीजिए, पैन कार्ड को लिंक करा दीजिए और बस कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए सर हमारा ये सवाल सही था। हमारी टीम आपका आईपी एड्रेस ट्रेस कर लेगी, क्योंकि हमारे पास बहुत बड़े बड़े रशिया के हैकर्स हैं, तो वो सब आपको ट्रेस कर लेंगे, आपके घर में घुस करके आपको चालीस लाख रुपए दे देंगे। चलिए सर, बहुत अच्छी बात है। आते हैं सर सवाल पे। W by W concentration, P P M, P P B and enthalpy per mole. बेटा एक चीज़ याद रखिए, जितने भी कंसंट्रेशन टर्म हैं, दोस्तों ध्यान रखिए, जितने भी कंसंट्रेशन टर्म हैं, सभी कंसंट्रेशन टर्म क्या होते हैं सर? इंटेंसिव thermodynamic variable होते हैं। ऑल द कंसंट्रेशन टर्म, चाहे मोलैरिटी हो गया, मोलैरिटी हो गया, चाहे मोलैरिटी है, मोलैलिटी है, नॉर्मेलिटी है, पीपीएम, पीपीबी, कोई सा भी बेटा कंसंट्रेशन टर्म है, they all these concentration terms are क्या? Intensive thermodynamic variable. तो बेटा जी one, two and three, they all are क्या सर? Intensive thermodynamic variable.
क्योंकि हमने अपने बच्चों को बता रखा है कि चाहे हम गंगा जी के पानी को एक लीटर लेकर के आए या गंगा जी के पानी की एक एम एल लेकर के आए, मैं अगर टेस्टिंग करूंगा तो उसमें जो कंसंट्रेशन ऑफ आयन है वो सेम ही निकलेगी। मैं अपने ब्लड की चाहे एक बूंद दूं या मैं ब्लड को पूरा का पूरा निकाल करके दे दूं, मेरा ब्लड ग्रुप हो गया, मेरे ब्लड में जो आयरन की कंसंट्रेशन है, मैं चाहे कितना भी ब्लड बेटा मैं टेस्टिंग के लिए दूं, सब में बेटा जो जो चीज़ें हैं, जो वैल्यूज़ हैं वो सेम ही आएंगी। ठीक है, ये चीज़ें। तो जितने भी कंसंट्रेशन टर्म है आप इस चीज़ को लिख लीजिए, ऑल कंसंट्रेशन टर्म्स आर क्या इंटेंसिव, क्योंकि वो अमाउंट पे डिपेंड नहीं करते हैं। मैं रूआफ़ज़ा का एक बूंद लूं या मैं रूआफ़ज़ा पूरा ग्लास पी लूं, जो मिठास है वो सेम ही होगी। पेप्सी का जो कंटेंट होता है, पेप्सी के जो इंग्रेडिएंट्स लिखे होते हैं उसमें जो एनर्जी कंटेंट वगैरह लिखा था, चाहे वो 500 एम एल की पेप्सी लो या 2 लीटर की पेप्सी लो, उसका टेस्ट, उसका स्वाद और उसमें जो शुगर की कंसंट्रेशन है वो दोनों बेटा सेम ही होगी। ठीक है, ये चीज़। तो all concentration terms are always क्या इंटेंसिव, इंडिपेंडेंट और अमाउंट ऑफ सिस्टम। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। और बेटा चौथा समझ लो, चौथा समझ लो, अगर हमसे पूछता इंथैल्पी, सर जी इंथैल्पी तो हमारा क्या है सर, एक्सटेंसिव है, लेकिन सवाल वाला इतना चालू है, उसने इंथैल्पी पर मोल दिया है, उसने अपनी डेफिनेशन को लिमिट कर दिया पर मोल के लिए। जैसे डेंसिटी क्या होता है, मास पर यूनिट वॉल्यूम, वो मास तो सर क्या एक्सटेंसिव है, लेकिन पर यूनिट वॉल्यूम कर दिया तो वो इंटेंसिव हो गया। तो इंथैल्पी तो एक्सटेंसिव है, लेकिन इंथैल्पी पर मोल कर दिया ना, लेकिन इंथैल्पी पर मोल कर दिया तो बेटा जी वो हमारा इंटेंसिव हो गया ना, पर मोल। उसने डिफाइन ही पर मोल के लिए किया हुआ है। आप ज्यादा जो चाहे कम लो, लेकिन हम तो वैल्यू डिफाइन कर रहे हैं पर मोल के लिए, तो वो सर इंटेंसिव हो गया, वो अमाउंट के ऊपर इंडिपेंडेंट है, क्योंकि आपने अपनी डेफिनेशन में सर चीज़ों को सर लिमिट कर दिया है चीज़ें। ठीक है, ये चीज़। तो ये सर यहाँ पे आंसर इन चारों के आप लोग मिला सकते हैं और हमको बताइए कि सर आपने कितना रुपया जीता। ये क्वेश्चन नंबर वन आपका सही था या गलत था। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। हमसे क्या भूल भई जो इस सजा हमका मिली, हमसे क्या भूल भई जो इस सजा हमका मिली। हम अपने बच्चों को जानते हैं कि हमारे जो बच्चे हैं बहुत ही प्यारे हैं, अच्छे हैं, ठीक है, बेईमानी नहीं करते हैं, सब कुछ सही है, ठीक है। तो वो हमको बताएं कि सर इनके बारे में उनका क्या ख्याल है कि एरिया हो गया, वॉल्यूम हो गया, प्रेशर हो गया, What do you think about this term, कि ये इंटेंसिव है एक्सटेंसिव है क्या है, इसके बारे में जानना है। सर एरिया हो गया, volume हो गया, ये सर इंटेंसिव है एक्सटेंसिव है। बेटा देखो एरिया हो गया और volume हो गया, ये सब के सब क्या है सर, अमाउंट पे डिपेंड करते हैं। मैं बड़ा सिस्टम लूंगा, छोटा सिस्टम लूंगा, बड़ा सिस्टम लूंगा, बड़ा कमरा लूंगा उसका volume अधिक होगा, एरिया अधिक होगा, छोटा कमरा लूंगा उसका volume कम होगा, एरिया कम होगा। तो एरिया ये सब क्या हो गया सर, ये अमाउंट पे डिपेंड करते हैं, तो दे आर एक्सटेंसिव, ये सर एक्सटेंसिव। लेकिन टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, सर टेम्परेचर प्रेशर हो गया, ये इंटेंसिव होते हैं सर, ये ये सर इंटेंसिव thermodynamic variable होते हैं, ठीक है, ये चीजें। अब अगली चीज आती है सर क्या, फोर्स। सर अगली चीज आती है क्या सर, फोर्स। बच्चों ध्यान सुनना, अगली चीज आती है फोर्स। फोर्स के बारे में क्या कहें, ठीक है सर, फोर्स के बारे में क्या कहें ये चीज समझिए। सर देखिए प्रेशर होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, तो फोर्स क्या होता है sir, pressure into area. Force क्या होता है सर, प्रेशर इनटू एरिया। अब बेटा देखो प्रेशर है ना, प्रेशर ये सर हमारा क्या है, इंटेंसिव है, ये हमारा अमाउंट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, ये अमाउंट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, चाहे बड़ा कमरा हो छोटा कमरा हो, सर प्रेशर सर इंटेंसिव होता है। लेकिन एरिया जो होता है ना वो तो सर अमाउंट पे डिपेंड करता है, ये सर एक्सटेंसिव है, एरिया हमारा सर एक्सटेंसिव thermodynamic variable है, तो ये चीज सर अमाउंट के ऊपर डिपेंड करे, एक चीज अमाउंट पे डिपेंड नहीं करी बट दूसरी चीज अमाउंट पे डिपेंड करी, जिसके कारण से ये पूरा का पूरा क्या हो गया सर, एक्सटेंसिव हो गया। तो बेटा force is an extensive thermodynamic variable, force is an extensive thermodynamic variable, yes, ठीक है, force is an extensive thermodynamic variable. देखो बेटा प्रेशर के लिए ना हमने बच्चों को जब ऑफलाइन पढ़ाते हैं तो बच्चे लोग जब इंटरेक्ट करते हैं बताते हैं सर हम ऐसा सोचते हैं वैसा सोचते हैं ये सोचते हैं वो सोचते हैं, आप कंफ्यूज हो जाओगे और इस कंफ्यूजन कोई अंत भी नहीं है। आपको सिर्फ एक ही एग्जाम्पल लेना है जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्या कि आप जिस रूम में पढ़ाई कर रहे हो उस रूम में प्रेशर वन एटीएम है। अब उस रूम में अगर मैं बीच में दीवार खींच दूंगा तो भी क्या होगा, प्रेशर वन एटीएम रहेगा, जो टेम्परेचर है वो वही बना बना रहेगा, ठीक है, बस इतना समझना, यही एग्जाम्पल याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा आप फंसते रह जाओगे, ढूंढते रह जाओगे। तो बेटा यहाँ पे आंसर हमारे पास ये है, ठीक है, यहाँ पर बेटा हमारे पास आंसर ये है and these are going to be the answer. चलिए सर बहुत अच्छी बात है, ग्रेट नाइस वंडरफुल। अगले सवाल पे आते हैं। अच्छा पिछला सवाल भी हम लोग का ये जो था बेटा चालीस लाख का था, ठीक है सर, फोर्टी लैक्स, फोर्टी लैक्स। पिछला सवाल भी सर देखिए हमारा चालीस लाख का ही था, फोर्टी लैक्स का था। अगला सवाल ट्वेंटी लैक्स का है, आपको बताना है कि सर आपका आंसर सही आ रहा है गलत आ रहा है, प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, क्योंकि हम आपका उधार नहीं ले सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, आपको बताना है बेटा स्टेटमेंट कौन सा सही है, ठीक है। देखिए हमको एक डायग्राम दिया गया है, पीवी डायग्राम दिया गया है, ठीक है। हम ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जा रहे हैं, ये एक प्रोसेस होता है बेटा। ये डायग्राम क्या है सर, एक प्रोसेस है। मतलब बेसिकली देखो thermodynamics में क्या होता है, thermodynamics is an engineering subject जिसमें बेसिकली वर्क हम लोग करते हैं कि भाई मशीन में जो वर्क होता है कैसे निकालते हैं वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो वर्क में हमारी जो ज़िंदगी होती है, हमारी ज़िंदगी सिर्फ और सिर्फ एक ही एग्जाम्पल में क्या है कि हमारे पास सिलेंडर है, उसके अंदर गैस भरी हुई है, उसमें पिस्टन लगाया हुआ है और ये पिस्टन जब ऊपर नीचे होगा तो इससे हमारा पहिया घूमेगा, बस that is the only our ultimate goal. Thermodynamics is a branch of science which deals with heat and work, which deal with energy conservation, energy conversion, ठीक है, कि किस तरीके से हम एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं और उसमें जो मैथमेटिक्स वगैरह इन्वॉल्व होती है वो सब चीज़ें, ठीक है। तो ये हीट और वर्क में जो इंटर कन्वर्जन है उसी के ऊपर सर पूरा पूरा तरीके से डील करती है। तो बेसिकली मान लीजिए बेटा हमारे पास सिलेंडर है, सिलेंडर का गैस, उसमें पिस्टन लगा हुआ है, ठीक है। अब ये जो गैस है इसको हम एक्सपैंड कर रहे हैं, एक्सपैंड कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, इसका वॉल्यूम बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, इसका प्रेशर कम हो रहा है। लेकिन ये जो प्रोसेस है ये दो तरीके से हम इन्हांस कर सकते हैं, एक बार प्रेशर धीरे धीरे कम हो रहा है, एक बार प्रेशर बहुत तेजी से कम हो रहा है। तो बेसिकली ये दो तरह के बेटा प्रोसेस होते हैं, ठीक है। ये डायग्राम क्या है सर, दो तरह के प्रोसेस। अब मुझे पहले एक चीज़ बताओ, ये जो प्रोसेस ये Reversible है इरिवर्सिबल है? बच्चों ने एकदम चिल्ला चिल्ला के बोला क्या कि सर अगर कभी भी वेल वेल डिफाइंड ग्राफ होता है तो सर प्रोसेस हमेशा सर क्या होता है, Reversible होता है। Well defined graph is always reversible process, ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। अब क्या पूछा है सवाल में कि Q1 Q2 मतलब प्रोसेस वन और प्रोसेस टू में हीट सेम होगा, वर्क सेम होगा, U ये क्या है सर, U है या V है, जो कुछ भी होगा, ठीक है, ये सब चीज़ें ये सेम होंगी अलग अलग होंगी। चलिए समझते हैं बेटा। देखो हीट और वर्क ये क्या होते हैं, path Function होते हैं। सर हीट और वर्क क्या होते हैं, path Function होते हैं, तो अलग अलग पाथ के लिए इनकी वैल्यू सेम नहीं होगी। प्रोसेस अलग अलग है तो सर जो चेंज की वैल्यू होगी सर वो सेम नहीं होगी। बहुत अच्छी बात है। Delta Q one and delta Q two ये सर सेम नहीं होगा, delta W one delta W two sir same नहीं होगा, ठीक है। लेकिन वॉल्यूम हो गया, ठीक है सर, लेकिन सर वॉल्यूम हो गया, प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, ये सब के सब क्या है सर, दे ऑल आर क्या है, state function. Volume, pressure, temperature, internal energy, they all are क्या sir, they are state function. <clears throat> नहीं लिखा है तो लिख लीजिए, volume, pressure, temperature, internal energy, enthalpy, Gibbs free energy, temperature, they all are क्या सर, state function. तो state function है तो आप प्रोसेस वन से जाएं प्रोसेस टू से जाएं, चेंज तो सेम ही है, ए से बी तक का है, तो ये सर सेम होगा, ये सर सेम होगा, ठीक है। ये चीज नन तो नन है, नन तो नन है। तो बेटा इस सवाल का आंसर क्या होगा सर, सी होगा। इस सवाल का आंसर क्या होगा सर, सी होगा, ठीक है। बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल।
अगला सवाल, which of the following are state function, path function. Sir आपको हमने बता दिया सर, वर्क हमारा path Function होता है, हीट हमारा सर path Function होता है, और वॉल्यूम हमारा क्या है, volume, temperature, pressure, ठीक है, ये सब के सब क्या है सर, state function होते हैं, ठीक है, ये चीजें। चलिए सर बहुत अच्छी बात है, ग्रेट, नाइस, वंडरफुल। अब इसके बाद हमने कुछ फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमने कुछ क्वेश्चन वगैरह लिए हुए थे, बट मैं आज बेटा फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में स्टार्ट नहीं करना चाह रहा हूँ, ठीक है। मैं बेटा आज फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics सर में आना नहीं चाह रहा हूँ। आज मैं जस्ट ये इंट्रोडक्शन हमारा था, आज के चैप्टर का thermodynamics का बेटा इंट्रोडक्शन था, और कल हम लोग इसी के आगे सर प्रोसीड करेंगे। आपको बस एक चीज़ को ध्यान रखना है कि मैं, आप अगर मुझ पर भरोसा कर रहे हैं, ठीक है, पहली बात तो आपको ये देखना है कि मैं भरोसे के लायक हूँ या नहीं हूँ। अगर आपको लगता है मैं भरोसे के लायक हूँ तो आपको फिर मुझ पर पूरा भरोसा करना पड़ेगा। आपको मुझसे thermodynamics के सारे लेक्चर सर अटेंड करने पड़ेंगे, एक भी दिन सर आपको गोला नहीं मारना पड़ेगा। डेली बेटा आप समझ लीजिए कि आपको सर एक घंटा हमको देना पड़ेगा, और अगर आप एक घंटा देंगे तो मैं आपको इस चीज़ की मैं आपको पूरी गारंटी देता हूँ कि आप अपने हाथों से मेंस के, एडवांस के, नीट के सवालों को झमाझम कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि इतने सालों में हमको पता है कि बच्चों को किस स्पीड के साथ किस तरह से पढ़ाया जाता है वो हम जानते हैं, बच्चों को कोई भी चीज़ किस तरह समझाई जाती है वो हमको पता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों हमारा आज का सेशन, और कल हम लोग बच्चों फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics पे आएंगे और उसके बारे में सर डिटेल चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आज का सेशन करते हैं हम लोग यहीं पे ख़त्म। बताइएगा ज़रूर बेटा कि अच्छा लगा बुरा लगा, आर यू, uh, मतलब अलाइंड विद आवर स्पीड, आपको हमारी स्पीड सर सही लग रही नहीं लग रही है। और पढ़ाना तो देखिए मुझे, तो वो आप नहीं बताओ कि मैं कैसे पढ़ाऊँ क्या ना पढ़ाऊँ, बस आप ये बताइए कि आपको सारी चीज़ें कनेक्टेड थी, ठीक है। अगर कनेक्टेड थी तो बोलो जुबा केसरी, ठीक है, बोलो जुबा केमिस्ट्री, ठीक है। तो अब नया नया स्लोगन अपना आ गया, बोलो जुबा केमिस्ट्री, तो बी जे सी, अब हमारा बी जे सी हो गया है, बोलो जुबा केमिस्ट्री। आप बी जे सी बोलो जुबा केमिस्ट्री बोल सकते हैं, ठीक है, मामला सेट है, एम एस एच बोल सकते हैं। और ज़रूर से ज़रूर हमको बेटा चैट सेक्शन बताइएगा कि आपका कितना पैसा हमको सर मनी ऑर्डर करना है, ठीक है। आप हमको बता दीजिएगा कि आपका कितना पैसा हुआ, तो वो पैसा बेटा हम, चूँकि हमारा जो भी ट्रांजैक्शन होता है हम लोग इंडियन रुपीज़ में नहीं करते, हम युगांडाई करेंसी में करते हैं, तो युगांडाई डॉलर में हम आपको वो पैसा जो है वो हम बेटा आपको आपके बैंक अकाउंट में भेज देंगे, तो वो भी आपका हिसाब भी क्लियर हो जाए, ठीक है। तो आज का ये वीडियो को देखिए और बताइएगा कि सारी चीज़ें कनेक्टेड थी या नहीं थी। कल याद से हम लोग बेटा फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics को स्टार्ट करेंगे, ठीक है सर। चलिए बहुत अच्छी बात है, दुआ सलाम, राम राम, और आप सभी लोगों को बहुत सारा प्यार और बढ़िया से पढ़ाई करिए।